हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम करने जा रहे हैं हमारे कंप्यूटर अवेयरनेस का जो चैप्टर थर्ड है, जिसमें हम पढ़ने जाएंगे software and its application, Microsoft Windows. Software मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ क्या होती हैं वो एप्लीकेशंस, वो चीज़ें कंप्यूटर की जिसे हम टच नहीं कर पाते, ठीक है, और जो कंप्यूटर के अंदर प्रेजेंट होती हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है कि सॉफ्टवेयर कितने टाइप्स के, क्योंकि डेफिनेशन तो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। सबसे पहली चीज़ आती है कितने टाइप्स के सॉफ्टवेयर हैं हमारे पास। तो हमारे पास यहाँ पर तीन टाइप के सॉफ्टवेयर हैं, एप्लीकेशन, सिस्टम और यूटिलिटी। मुझे लगता है मैं ये चीज़ भी आपको पहले बता चुका हूँ। बात करें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो होते हैं जो यूज़र की डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए होते हैं। जिसे कहते हैं ना, जैसे आप ऐप्स डाउनलोड करते हो, फॉर एग्जांपल आपको सोशल मीडिया पे चलाना है तो आप क्या करोगे, फेसबुक डाउनलोड करोगे। फेसबुक क्या है, एक ऐप है। इंस्टाग्राम क्या है, एक ऐप है। तो आप क्या करोगे, इन्हें डाउनलोड करोगे क्योंकि आपको सोशल मीडिया यूज़ करने का मन है। तो क्या है, आपकी एक डिमांड थी कि आपको सोशल मीडिया यूज़ करना है, तो उसके लिए एक एप्लीकेशन आपने डाउनलोड की, तो उसे हम कहेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है। इसकी एग्जांपल है MS software, PowerPoint, spreadsheet. Spreadsheet क्या होती है, स्प्रेडशीट MS Excel को कहते हैं, ठीक है। MS Excel अगर आप बैंकिंग सेक्टर में आ रहे हो तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हम अपना सारा डेटा जो है MS Excel पर ही बनाते हैं। नेक्स्ट चीज़ आ गई सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। पहली एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर थी, अब हम पढ़ेंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर। इसके नाम से ही पता चल रहा है कि कौन सा सॉफ्टवेयर होगा। ये वो सॉफ्टवेयर होगा जो सिस्टम को रन करने में हेल्प करेगा। कौन से सिस्टम को, हमारे कंप्यूटर सिस्टम को। तो हमारे कंप्यूटर सिस्टम किस चीज़ का बना होता है, हार्डवेयर्स का, ठीक है, और उसमें कुछ प्रोग्राम्स होते हैं। तो ये वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो कंप्यूटर के हार्डवेयर को और उसकी एप्लीकेशन को रन करने में हेल्प करते हैं। जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया, ठीक है, कंपाइलर, लोडर, लिंकर, इंटरप्रेटर, ठीक है। ये सब चीज़ें क्या है, कंपाइलर, लोडर, लिंकर, इंटरप्रेटर, इसकी भी मैं आपको डेफिनेशंस बता दूंगा। अभी फिलहाल आप एग्जाम्पल याद रखिए कि ये सब सिस्टम सॉफ्टवेयर की एग्जाम्पल्स हैं। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि ये प्री लोडेड आती हैं कंप्यूटर में, जैसे ड्राइवर्स होते हैं ना जो आपके हार्डवेयर को चलाने के लिए हेल्प करते हैं, वैसे ही प्री लोडेड सॉफ्टवेयर जो आता है आपके कंप्यूटर में वो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। थर्ड चीज़ आ गई यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर वो होता है जो आपके कंप्यूटर को मेंटेन करने के लिए, ऑप्टिमाइज, कॉन्फ़िगर, एनालाइज करने के लिए काम आता है, ठीक है। तो आपके कंप्यूटर को मेंटेन क्या करता होगा, एंटीवायरस, या फिर वो चीज़ें जो आपके कंप्यूटर को खतरनाक वायरस या थ्रेट्स से बचाती है, लाइक फायरवॉल, ठीक है। और एंटीवायरस तो मैं आपको एग्जांपल में बता ही चुका हूँ। तो तीन टाइप के सॉफ्टवेयर हैं, एक बार फिर बता दूं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो ऐप्स को रन करने के काम आता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर जो प्रीलोडेड होता है और आपके कंप्यूटर सिस्टम को रन करने के काम आता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जो मेंटेनेंस के लिए काम आता है।
नेक्स्ट आता है टाइप्स ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर। तीन सॉफ्टवेयर पढ़े हमने, जिसमें से सेकंड नंबर पर पढ़ा था हमने सिस्टम सॉफ्टवेयर, वो सॉफ्टवेयर जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम को रन करने के काम आता है। अब उसकी भी कुछ टाइप्स हैं, मैंने आपको बताया था कंपाइलर, इंटरप्रेटर, लोडर, लिंकर, ये चीज़, और ऑपरेटिंग सिस्टम, ये मैंने आपको बताई थी उसकी कुछ एग्जांपल्स। तो ये होती क्या चीज़ें हैं, क्योंकि ये इनकी डेफिनेशन आपको एग्जाम में आ सकती है, तो ये क्या चीज़ें होती हैं एक बार इसे भी पढ़ लेना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। सबसे पहले आ जाते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम में। It is a software that actually runs a computer. Operating system क्या होता है? जैसे विंडोज है, हमारे जो माइक्रोसॉफ्ट चलाते हैं उनके लिए विंडोज है, और जो एप्पल चलाते हैं उनके लिए मैक है, ठीक है। तो ये क्या चीज़ है? ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। जब हम चलाते हैं तो क्या चीज़ लोड होती है? ऑपरेटिंग सिस्टम लोड होती है, ठीक है। उसके अलावा आ गया लिनक्स, यूनिक्स। अब मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया था ओपन सोर्स और क्लोज्ड सोर्स, याद है आपको? ओपन सोर्स और क्लोज सोर्स। ओपन सोर्स वो जिसका जो सोर्स कोड होता है हम अपने हिसाब से ऑल्टर कर सकते हैं अपनी नीड के हिसाब से, और क्लोज्ड वो जिसको हम सिर्फ यूज कर सकते हैं, उसकी कोडिंग में कोई ऑल्टरेशन नहीं कर सकते। तो ओपन सोर्स इनमें से कौन सा है? इनमें से ओपन सोर्स है लिनक्स, और क्लोज्ड सोर्स कौन सा है? यूनिक्स, मैंने आपको बताया था पिछले में, ठीक है। नेक्स्ट आ गया कंपाइलर। कंपाइलर क्या होता है? कंपाइलर से आप देख सकते हो जो चीजों को कंपाइल करेगा। कंपाइलर का मतलब वही होता है ना, वो चीज जो चीजों को कंपाइल करता है। तो क्या है, ये जो डेटा होगा उस सारे डेटा को कंपाइल करेगा, सोर्स लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। सोर्स लैंग्वेज कौन सी होती थी? हमने पढ़ा था ना OM और SA। Machine language को हम ऑब्जेक्ट लैंग्वेज कहते थे, असेंबली लैंग्वेज को हम सोर्स लैंग्वेज कहते थे। तो एक चीज याद रखिए, कंपाइलर क्या होगा, जितना भी आप डाटा भेजेंगे उसे, वो उसे पहले अपने पास कंपाइल करके रख लेगा, और कंप्यूटर को भेजने से पहले, उसकी एग्जीक्यूशन कराने से पहले सोर्स लैंग्वेज को यानी कि असेंबली लैंग्वेज को कन्वर्ट कर देगा किसमें? मशीन लैंग्वेज में। तो एक क्वेश्चन तो यही आ गया सीधा सीधा कि असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है कौन? आपको ये पांच ऑप्शन दिए होंगे, उसमें से आपको बताना होगा कौन कन्वर्ट करता है असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में, कंपाइलर, ठीक। नेक्स्ट आता है interpreter, translate and execute program line by line, ठीक है। तो अब देखिए, मैंने आपको बताया कंपाइलर क्या होता है। कंपाइलर भी कन्वर्ट तो करता ही है, ये तो एक फंक्शन है। दूसरी चीज मैंने आपको कही कि कंपाइल करता है डाटा, यानी ये एक सारे डाटा को इकट्ठा लेता है और उसके बाद एग्जीक्यूट करता है। इंटरप्रेटर क्या करता है? Interpreter line by line program को एग्जीक्यूट करता है, लाइन बाय लाइन, ठीक है। एक ही साथ कौन करता है? कंपाइलर। लाइन बाय लाइन कौन करता है? इंटरप्रेटर, ठीक है। ट्रांसलेशन इसमें भी होती है, कन्वर्जन इसमें भी होती है, पर कैसे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना है ये मेन डिफरेंस है, ठीक। नेक्स्ट आता है हमारे पास लोडर। लोडर लोड जो करेगा प्रोग्राम को उसे कहेंगे लोडर। सिंपल, इनके नाम से ही इनकी डेफिनेशंस निकालनी है हमें, ताकि हमें ज़्यादा रटना ना पड़े। तो लोडर क्या करेगा, वो लोड करेगा एक प्रोग्राम को। अब प्रोग्राम को लोड करना है तो किस में करना है, मेमोरी में करना है कंप्यूटर की, और उसके बाद वो उनको एग्जीक्यूशन के लिए प्रिपेयर कर देगा। ठीक है, ये आप ना भी पढ़ो तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, loads the program into memory. तो उसका नाम ही बता रहा है कि लोडर जो है वो प्रोग्राम को मेमोरी में लोड करेगा। Last one is linker. ये तीन तो नाम से ही पता चल रहे हैं क्या क्या करते हैं, ये आपको बता दिया मैंने, जैसे माइक्रोसॉफ्ट और विंडोज जो है ऑपरेटिंग सिस्टम है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आपको रटने की जरूरत पड़ेगी। क्या है ये लिंकर क्या करता है, एक या एक से ज्यादा ऑब्जेक्ट्स जो कि कंपाइलर ने जनरेट किए होते हैं, कंपाइलर ने जनरेट किए होते हैं, कंपाइलर ये रहा, उसको असेंबल करता है और उसको एक सिंगल एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम में कन्वर्ट कर देता है। अब देखिए इसका मतलब क्या है, कंपाइलर क्या करता है, ढेर सारे जो हम उनको कमांड्स देते हैं उसको अपने पास होल्ड करके रखता है। ठीक है, अब उसने ढेर सारे कमांड्स को होल्ड तो करके रखा हुआ है, पर क्या कंप्यूटर उन ढेर सारी कमांड्स को एक साथ चला सकता है? बिल्कुल नहीं चला सकता। तो उन कमांड्स को एग्जीक्यूट करने के लिए लिंकर क्या करता है, उन सब को असेंबल करता है एक सिंगल एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम में। ठीक है, इंटरप्रेटर में तो लाइन बाय लाइन ही हो जाता था, तो इंटरप्रेटर जो है वो कंप्यूटर पे इतना प्रेशर नहीं डालता था। लिंकर को आप ऐसे याद रखो कि जो भी कंपाइलर ने सारा डेटा होल्ड करके रखा है, अब उसको एग्जीक्यूट करना है तो ढेर सारा डेटा एग्जीक्यूट नहीं हो सकता, वो सारे डेटा को ऐसे असेंबल कर देता है कि कंप्यूटर को देखने में लगता है कि हाँ भाई ये तो सिंगल ही प्रोग्राम है, और वो उसे एग्जीक्यूट कर देता है। तो लिंकर क्या करता है, कंपाइलर का जो डेटा है उसको असेंबल करता है सिंगल एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम में। ठीक, समझ आ गई। असली में ऐसा होता है या नहीं होता उससे फर्क नहीं पड़ता, आपको बस इनकी डेफिनेशन याद रखनी है। जैसे भी जो भी मैं चीज बता रहा हूं इस चीज को अपने मन में बिठा लो। अब आ जाता है टाइप्स ऑफ ओएस। ओएस क्या है? Operating system. अभी तक हमने जो चीजें पढ़ी उसमें सबसे पहले पढ़ा था हमने 3 टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, फिर उसमें से एक सॉफ्टवेयर उठाया था उसकी 5 टाइप्स पढ़ी थी। अब उन 5 टाइप में से एक टाइप उठा रहे हैं और उसके भी टाइप्स पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आ जाता है बैच ओएस। बैच से मतलब आपको सुनने में ही पता चल रहा है कि वो ढेर सारा डेटा कलेक्ट करेगा, उसका एक बैच बनाएगा और उसके बाद उसको एग्जीक्यूट करेगा। तो वही कलेक्ट्स डेटा इन बंडल और फिर उनको एग्जीक्यूट करता है। ठीक है, ढेर सारे डेटा को कलेक्ट करता है, फिर उसका एक बैच बनाता है और फिर उसके बाद उसको एग्जीक्यूट करता है।
फिर आ गया single user operating system allows data from one processor and executes them, ठीक है। सिंगल यूजर तो सिंगल ही प्रोसेसर से डेटा लेगा और उसको एग्जीक्यूट करेगा। Multi programming operating system allows data from two और मोर, यानी कि मिनिमम 2 होने ही होने चाहिए तभी उसे हम मल्टी प्रोग्रामिंग कहेंगे, और 2 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो उनसे डेटा लेगा और उसको एग्जीक्यूट करेगा। Distributed operating system manages collection of data from independent computers and make it appears as data from single computer to user, यानी कि मल्टीपल कंप्यूटर्स हैं जो आपस में कनेक्टेड हैं किसी के थ्रू, उनसे डेटा लेगा और एक सिंगल कंप्यूटर, फॉर एग्जांपल यहाँ पे 4-5 कंप्यूटर हैं, ठीक है, इनमें डेटा है, आप इस कंप्यूटर में बैठे हो, ये कंप्यूटर लिंक्ड है। असली में ऐसा होता है कि नहीं, उससे फर्क नहीं पड़ता, मैं बस आपको ये रटाने की कोशिश कर रहा हूँ कि डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब क्या हुआ। अब डेटा जो है इन चार कंप्यूटर में आपस में डिस्ट्रीब्यूटेड है, पर आप बैठे हो सिर्फ इस वाले पीसी पे, आपको जो डेटा एक्सेस करना है वो इस पीसी पे भी हो सकता है और इन 3 पीसीज में भी हो सकता है, पर उन सारे डेटा को आपको इसी ही पीसी से एक्सेस करना है, क्योंकि आप तो इस पीसी पे बैठे हो, आप उठ के बार बार अलग अलग कंप्यूटर पे तो जाओगे नहीं। तो क्या करता है जो डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो इन सब पीसी के डेटा को कलेक्ट करता है और वो आपके ही पीसी पे इस सबको ऐसे अपेयर करता है कि सारा डेटा आपको इसी कंप्यूटर से मिल रहा है, जबकि वो अलग अलग कंप्यूटर से भी होता है, ठीक है। ये जस्ट मैं आपको रटाने के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं कि ऐसा कर सकता है ये। Real time operating system, real time operating system क्या होता है, जो स्पेसिफिक पीरियड ऑफ time के अंदर आपको आपका आउटपुट दे देता है। Time शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, इसमें क्या होता है कि मल्टीपल यूजर्स जो हैं वो एक कंप्यूटर रिसोर्स को यूज कर सकते हैं, ठीक है, एक कंप्यूटर रिसोर्स को मल्टीपल यूजर्स यूज कर सकते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि मल्टीपल कंप्यूटर्स को अगर एक बंदा मल्टीपल कंप्यूटर के डेटा को अगर एक बंदा एक कंप्यूटर से एक्सेस कर रहा है उसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड, और एक कंप्यूटर है और उससे 4-5 बंदे उसके डेटा को 4-5 बंदे एक्सेस कर रहे हैं तो वो time शेयरिंग है। डिफरेंस पता चल गया डिस्ट्रीब्यूटेड और time शेयरिंग में। फिर आ गया मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम में, तो आपको पता ही चल गया कि जो आपके मोबाइल सिस्टम्स में होता है। अच्छा, मोबाइल सिस्टम्स को, मोबाइल को और क्या कहते हैं? मोबाइल को कहते हैं hand held device, hand held device, ठीक, क्योंकि हम हाथ में पकड़ते हैं ना, हैंड हेल्ड मतलब हाथ में पकड़ने वाला डिवाइस। Then आ गई बूटिंग। बूटिंग क्या कहते हैं?
स्टार्ट करना, किसी चीज को स्टार्ट करना, उसको हम कहते हैं बूट, ठीक है। The process of loading operating system into memory when computer is turned on. Operating system, देखो जब भी आप कंप्यूटर टर्न ऑन करते हो सबसे पहले जो आपको स्क्रीन दिखती है वो क्या होती है, वो विंडोज होती है। माइक्रोसॉफ्ट वालों के लिए विंडोज होती है और एप्पल वालों के लिए मैक होती है। तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम देखो इतना time लगाता है कंप्यूटर ऑन होने में, क्यों लगाता है? क्योंकि उसको उस ऑपरेटिंग सिस्टम को कंप्यूटर की मेमोरी में लोड करना होता है जब हम उसे टर्न ऑन करते हैं, क्योंकि सारा काम ही ऑपरेटिंग सिस्टम में होना है। तो उस प्रोसेस को जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम जो है कंप्यूटर की मेमोरी में लोड हो रहा है उसे कहते हैं बूटिंग, या फिर आसान शब्दों में कहे जब कंप्यूटर टर्न ऑन करते हो उसे कहते हैं बूटिंग। अब बूटिंग भी दो टाइप्स की होती है, कोल्ड बूटिंग, वार्म बूटिंग, ठीक है। अब मैं इसको ऐसे आपको रटाने की कोशिश करता हूं। आपको पता है डीजल इंजन की गाड़ियां सर्दियों में बहुत प्रॉब्लम देती हैं। क्यों? क्योंकि जब आप गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करते हो तो वो काफ़ी लंबा सेल्फ लेती है, या हो सकता है एक सेल्फ में स्टार्ट ही ना हो क्योंकि उसका इंजन ठंडा होता है। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, इंजन ठंडा है तो कंप्यूटर को जब आप बड़ी देर से कंप्यूटर बंद है उसको स्टार्ट करने की कोशिश करोगे तो उसको कहेंगे कोल्ड बूटिंग, यानी कि इंजन ठंडा है, ठंडे इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश की जा रही है। वार्म बूटिंग आ गया कि कंप्यूटर को जब हम रीस्टार्ट करते हैं, यानी कि जो डीजल इंजन की गाड़ी है एक बार स्टार्ट हो गई और आपने उसको काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर लिया और आपने उसको 10 मिनट के लिए बंद किया क्योंकि आप एक दुकान पे चिप्स लेने गए हो, जब आपने उसको आके वापस स्टार्ट किया वो उसी time स्टार्ट होगी। क्यों? क्योंकि अब सर्दियों से फर्क नहीं पड़ता, उसका इंजन गर्म हो चुका है। तो जब उसका इंजन गर्म था तो आपने उसको रीस्टार्ट किया बड़ी आसानी से। तो टर्न ऑफ स्टेट से, यानी कि जब आप उसको फर्स्ट time ऑन कर रहे हैं काफी देर ऑफ रखने के बाद, तो उसे कहेंगे कोल्ड बूटिंग। जब आप उसको रीस्टार्ट कर रहे हो तो उसे कहेंगे वार्म बूटिंग। इससे एक क्वेश्चन आता ही आता है। और क्वेश्चन क्या होता है ये भी मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूं कि रीस्टार्ट करने को कौन सी वाली बूटिंग कहते हैं, ये होता है क्वेश्चन, ठीक। अब ऑपरेटिंग सिस्टम के रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम, ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। सिंगल यूजर तो वो कौन सा है? MS DOS। Full form याद रखने की जरूरत नहीं है। ओपन सोर्स, ओपन सोर्स मैं बता चुका हूं आपको पहले भी, लिनक्स। और क्लोज्ड सोर्स कौन सा? यूनिक्स। तो ये चीज एक बार मैंने फिर से यहां पर मेंशन कर दी हुई है। थर्ड चीज आ गई MS Excel. MS Excel मैंने आपको बताया बहुत इंपॉर्टेंट है बैंकर्स के लिए। तो MS Excel का दूसरा नाम क्या है? स्प्रेडशीट्स, ठीक। ये एक एग्जांपल में भी मैंने आपको पीछे बताया था स्प्रेडशीट को क्या कहते हैं। अब आ गई वो चीज जो मैंने आपको पहले कही, अभी जस्ट अभी पीछे कही, बूटिंग के time कही, कि जब आप कंप्यूटर को ऑन करते हो तो आपको क्या चीज दिखती है? आपको ये स्क्रीन दिखती है। ये क्या है? ये है ऑपरेटिंग सिस्टम ऑफ माइक्रोसॉफ्ट। और ऑपरेटिंग सिस्टम ऑफ माइक्रोसॉफ्ट क्या होता है? विंडोज।
तो ये जो आपको स्क्रीन सामने दिख रहा है ये है विंडोज 7, ये लिखा भी है यहाँ पर। जैसे ही आप कंप्यूटर को टर्न ऑन करोगे आपको ये चीज़ दिखती है जिसको हम ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं, और माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज, ठीक है। तो ये आ गया विंडोज़ 10, जो पिछला था वो विंडोज़ 7 है, अभी लेटेस्ट चल रहा है विंडोज़ 10। तो ये जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये है विंडोज़ 10। अच्छा, अब फर्स्ट चैप्टर में मैंने आपको पढ़ाया था एक वर्ड GUI। GUI का फुल फॉर्म क्या था? GUI का फुल फॉर्म था graphical user interface, graphical user interface. और GUI हमने किसके लिए पढ़ा था? माउस के लिए, ठीक, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। अब आ जाते हैं विंडोज के वर्जन्स, ठीक है। विंडो के वर्जन आपको इस पैटर्न मतलब सीक्वेंस में याद रखने की जरूरत नहीं है, जो चीज़ आपको सीक्वेंस में याद रखनी है मैं खुद ही बता दूंगा, आपको बस इनके नाम याद रखने हैं, ठीक है, क्योंकि आगे मैं इनके बेस पे क्वेश्चन लाऊंगा, इनकी एक एक क्वालिटी है जिसके बेस पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक। अब बस ये याद रख लीजिए कि सबसे पहला कौन सा था विंडोज 1.0 और लेटेस्ट कौन सा है विंडोज 10, ठीक है। बिजनेस वेस्ट ये छोड़ो, ये रहने दो, इतना डेप्थ में नहीं आता, बस याद रखिए पहला कौन सा था विंडोज 1.0 और लेटेस्ट कौन सा है, पॉइंट हटा दो, विंडोज 10, ठीक। अब आ जाते हैं उनके बेस पे क्वेश्चन। सबसे पहला कौन सा था, मैंने यहां पे लिखा हुआ है 1.0, और ये किस पे काम करता था? ये काम करता था CUI, एक लौता विंडोज जो CUI पर काम करता था, कौन सा था? 1.0। अब CUI की UI में तो यूजर इंटरफेस ही रहेगा, GUI में G होता था ग्राफिकल, CUI में C होगा character, that's it. Next question आ गया, कौन सा विंडोज था जिसमें GUI first time introduce हुआ था और उसके बाद से अभी तक GUI ही चल रहा है? तो वो है 3.1, ठीक। नेक्स्ट आ गया Internet Explorer which was introduced. Internet Explorer क्या है? सबसे पहली चीज इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है? Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox, क्या है ये सब चीजें? ये सब चीजें हैं वेब ब्राउजर। अगर अभी याद कर सकते हो अभी कर लो, वरना आगे एक चैप्टर है इंटरनेट, उसमें भी मैं आपको दोबारा से ये रिवाइज करवाऊंगा। फिलहाल के लिए याद रख लो ये है वेब ब्राउजर। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर जिसका हम बड़ा मजाक उड़ाते हैं कि बहुत ज्यादा स्लो है, ये कब इंट्रोड्यूस हुआ था? सॉरी, ये किस विंडोज में इंट्रोड्यूस हुआ था? विंडोज 95, ठीक। तीसरी चीज भी हो गई। अब आ जाते हैं चौथी। पहला वर्जन विंडोज का जो ड्राइवर्स को सपोर्ट करता था विंडोज 98, ठीक है। ऐसे याद कर लो कि ड्राइवर डी जो अल्फाबेट होता है इसकी वैल्यू होती है 4, तो इसको डबल कर दो 8, तो 98 वाले में ड्राइवर्स।
ठीक, नेक्स्ट आ गया ME, ठीक है, विंडोज ME जो है 2000 में इंट्रोड्यूस हुआ था, which is upgraded version of Windows 98। ME की फुल फॉर्म क्या है? मिलेनियम एडिशन, ठीक है। नेक्स्ट आ गया कि विंडोज XP के दो एडिशन थे, कौन कौन से थे? एक XP home जो हम लोग यूज करते थे और एक XP professional जो कि ऑफिसेस में यूज किया जाता था। XP का मतलब क्या है? XP का मतलब है एक्सपीरियंस। विंडोज 7 कब बना? 7 बना 9 में। आप ऐसे याद कर लीजिए कि 2009, 9 - 2 is equals to 7। अब एक कंफ्यूजन हो सकती है 2005 से, क्योंकि 5 + 2 भी 7 होता है। तो कंफ्यूजन से बचना आपको है, मैंने जस्ट ट्रिक बताई है जिससे आपको 7 याद हो जाए। तो 2009 में 9 - 2 करके आपको 7 याद रखना है। विंडोज 7 कब इंट्रोड्यूस हुआ? 2009। Don't confuse it with 2005। Next is latest version of Windows कौन सा है? विंडोज 10 मैं आपको बता चुका हूं। फर्स्ट वर्जन था विंडोज 1.0, लेटेस्ट वर्जन है 10। ठीक, कब लॉन्च हुआ था? सितंबर 2014 में। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। अच्छा, which version of Window was based on NT new technology? ये क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ो इसे। आ जाते हैं next, which version of Window was used for research purpose? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। विंडोज CE जो कि है रिसर्च पर्पस के लिए यूज हुआ। CE stand for compact embedded, ये वाला काफी इंपॉर्टेंट है, इसे याद कर लीजिए। तो इंपॉर्टेंट क्या है? एक फर्स्ट 1.0, एक 3.1 क्योंकि इसमें GUI introduce हुआ था, एक 95 क्योंकि उसमें इंटरनेट एक्सप्लोरर, ठीक है, 98 इसमें ड्राइवर्स थे। 98 भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना 95 है। और ये है जो जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको खुद ही बताते जा रहा हूँ, पढ़ने आपको सारे हैं, पर इन केस आपको लगता है ज्यादा हो गया, मैं इतना ज्यादा याद नहीं कर सकता, तो क्या क्या चीजें जो आपको डेफिनेटली याद करनी है वो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। ठीक, उसके बाद आ गया लेटेस्ट। लेटेस्ट है हमारा विंडोज 10, ठीक है, कब इंट्रोड्यूस हुआ था ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, सितंबर 2014, ठीक है, और ये फाइनली ये लास्ट वाला। अब बात करते हैं जो हमें स्क्रीन पर दिखता है वो क्या क्या होता है। ये क्वेश्चन आपको ऐसे आ सकता है जैसे आइकन्स है, तो ये आ सकता है कि स्मॉल जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो हमें विंडोज के ऊपर दिखते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको कहते हैं आइकन्स। जो ये ऑब्जेक्ट्स हैं इनको कहते हैं आइकन्स, ठीक है। नेक्स्ट चीज, जो विंडोज का बटन होता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं स्टार्ट बटन, ठीक।
नेक्स्ट चीज, जो सबसे नीचे विंडो में सबसे नीचे एक पेन पाई जाती है, PANE pen, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं टास्क बार। ठीक है, क्वेश्चन किस टाइप से आएगा ये भी मैं बता रहा हूं, जहां पर पेन वर्ड का यूज होगा वहां पे टास्क बार। ठीक है, और बाकी जो स्क्रीन है, स्क्रीन पे जो वॉलपेपर होता है, वॉलपेपर हमें किस पे दिखता है? डेस्कटॉप पे। नेक्स्ट, विंडो को कोई भी हमें जो विंडो खोली हुई है उसको क्लोज करना है, उसको किससे बंद करेंगे? क्लोज बटन से। Then minimise window होती है जो विंडोज को डाउन कर देती है। मैक्सिमाइज विंडो होती है जो विंडो को फुल साइज में ले आती है। ठीक, और सबसे ऊपर जहां पे डॉक्यूमेंट का नाम होता है, फॉर एग्जांपल आपने वर्ड पैड पे एक डॉक्यूमेंट खोला है nitin.docx, ठीक है, तो उसका नाम जो है वो इस जगह पे शो होगा। तो क्वेश्चन आपको कैसे आएगा कि जहां पर डॉक्यूमेंट का नेम शो होता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं टाइटल बार। इसी के साथ हमारा जो चैप्टर 3 है वो भी होता है खत्म। I hope आपके पिछले चैप्टर के जो जो वर्ड्स आपको इस चैप्टर में दिखे वो रिवाइज भी हो गए हों और आपको ये चैप्टर भी समझ आ गया हो। जो जो चीज़ें मैंने आपको बोली असली में कंप्यूटर में वो होती हैं या नहीं होती हैं, हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं आपको फिर से यही चीज़ कह रहा हूँ कि हमें डेफिनेशंस अपने दिमाग में बिठाने से मतलब है। तो आप किसी भी सिचुएशन को इमेजिन करके उस डेफिनेशन को अपने दिमाग में बिठा लो, आपको सिर्फ आंसर मार्क करना है एग्जाम में। तो इसी के साथ अपने चैप्टर को भी एंड करते हैं। Thank you so much.